हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। ये देखिए, आज हमने ठंडे के मौसम में कचालू एकदम चटपटा बनाकर तैयार किया है। ये कचालू बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और ठंडे की साइड में आप ज़रूर बनाकर ट्राई करिए, ये बहुत ही अच्छा बनता है, एकदम चटपटा। अगर आपका कोई चटपटा खाने का मन हो तो आप झटपट से ये बनाकर खा सकते हैं। ये घर में सबको पसंद आएगा, ये बहुत ही अच्छा भी लगता है खाने में। ये देखिए, ये कितना अच्छा हुआ है। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिए। आइए चलिए हम आपको इसकी फुल रेसिपी बताते हैं। यहाँ पर हमने आलू लिया है, जो नया आलू है, आप इसका छिलका उतार लीजिए। ये छिलका बहुत आसानी से उतर जाता है, बस आप चाकू के सहायते से हल्के से आप रगड़ देंगे, ये अच्छे से निकल जाएगा। हमने इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। हमने गैस को अब ऑन कर दिया। कुकर में हमने डेढ़ गिलास पानी लिया है, उसे डालकर हम रख देंगे। हमने जो आलू वॉश करके धरा था उसे भी उसमें डाल देंगे। हम आलू को अब अपने डाल देंगे, सारे आलू को। अब हम कुकर को बंद कर देंगे। हमें इसमें दो से तीन सीटी लगाना है, जिससे हमारा आलू गल जाए अच्छी तरह से। हमें ज़्यादा इसे गलाना भी नहीं है और थोड़ा टाइट ही रहे तो अच्छा रहता है, इसलिए हमें इसे ज़्यादा नहीं गलाना है। हम इसमें दो से तीन सीटी लगाएंगे। दूसरी तरफ हमने एक प्लेट लिया है, जिसमें हम मसाले को बटोरेंगे। यहाँ पर हमने सूखी खटाई लिया है जो, ये देखिए इस तरीके से सूखी खटाई आप ले लीजिए। हमने थोड़े सूखी खटाई खड़े भी लिए हैं, थोड़े जो दरदरे रहते हैं उसे भी लिया है। आप इस तरीके से खटाई ले सकते हैं। साथ में हमने जीरा लिया, धनिया लिया था और यहाँ पर जीरा हमने लिया है। आप अपने हिसाब से धनिया जीरे को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे आप कचालू अगर बनाते हैं, थोड़ा ढेर बनाएं तो आप वह वह हिसाब से आप ले सकते हैं। यहाँ पर हमने लाल मिर्च लिया है, उससे भी हम उसका जो डंठा है वो तोड़ देंगे। हमने जो खटाई लिया था उसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम सात से आठ मिनट तक भिगोकर धर देंगे कि ये जो खटाई का रस रहता है वो पानी में अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो जाए। तब ये हमें साथ में पूरा खटाई नहीं डालना है, बस इसका पानी ही डालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुकर में सीटी लग चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। हमें इस कुकर का गैस निकाल लेना है। अब दूसरी तरफ यहाँ पर हमने एक फ्राई पैन लिया है, गैस को हमने ऑन कर दिया था। अब उसमें हम अपने मसाले को भुनेंगे। पहले हम जीरे को डाल कर, धनिया को डाल कर अच्छी तरह से भून लेते हैं।
इसे हमें हल्का ब्राउन करना है, बस ज़्यादा हमें इसे जलाना नहीं है, बस हल्का ब्राउन ही रहे। इसे हमें अच्छी तरह से चलाते रहना है, नहीं तो ये जल जाएगा। इस तरीके से आप हिलाकर इसे अच्छी तरह से ब्राउन कर लें। ये लगभग से हमारा धनिया हो गया है, अब इसे हम निकाल देंगे। अब हमने जीरा को जो लिया था उसे भी भून लेंगे। भी हमें हल्का ब्राउन ही करना है, ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। हमें हल्का ब्राउन करके अच्छी तरह से इसे चला कर निकाल लेना है। इसे भी हमें अच्छी तरह से चलाकर हल्का ब्राउन कर लेना है। अब जीरा की वजह पे दूसरा सौंफ भी एक आता है, जो बिल्कुल जीरा की तरह रहता है, उसे भी आप डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ में हमें जो ये लाल मिर्च लिया था, उसे भी हम डालकर अच्छी तरह से इसको भी हम ब्राउन कर लेंगे। इसे हमें अच्छी तरह से चलाकर ब्राउन कर लेना है। हमें हल्का ब्राउन ही चाहिए, ज़्यादा इसे जलाना नहीं है। ये बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत ही टेस्टी। आप ठंड के साथ में ज़रूर बना कर ट्राई करिए। यहाँ पर देखिए हमारा मिर्च एकदम अच्छी तरह से लाल हो गया है। अब इसे हम ग्राइंडी में पीस लेंगे। हमें इसे दरदरा थोड़ा मसाला बनाकर तैयार करना है, ज़्यादा पतला नहीं। यहाँ पर हमने जो आलू लिया था वो देखिए, वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम काट लेंगे। इस तरीके से देखिए हमें सारे आलू को काट लेना है। हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसे थोड़ा मोटा ही चाहिए, तभी कचालू हमारा अच्छे तरह से लगेगा खाने में। पतला रहने से ये टूट जाएगा, हमें थोड़ा मोटा ही पीस काटना है इसका। इस तरीके से हम सारे आलू को काट लेंगे। साथ में हमने ये जो खटाई भिगो कर रखा था, वो देखिए एकदम अच्छी तरह से फूल गया है। इसे हम हाथों से अच्छी तरह से मसल लेंगे कि बाकी जो खटाई बचा है उसमें वो भी निकल जाए इसमें। आप इस, अगर आपके पास खटाई ना हो तो आप नींबू का रस और इमली का रस भी ले सकते हैं, उससे भी खट्टापन बहुत ही अच्छा आता है। लेकिन यहाँ पर हमने खटाई ही लिया है। आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। ये देखिए इतना पानी हमारा निकला है खटाई में। हमने ये जो जीरा सौंफ था उसे भी अच्छी तरह से पीस लिया है। पहले हम जीरे को डालकर अच्छी तरह से इसमें डालेंगे। साथ में हमने मिर्च पाउडर जो लिया था उसे भी, सौंफ को भी हम डालेंगे।
अब हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। साथ में हमने अपने स्वाद अनुसार आप नमक डाल सकते हैं, जैसे आप तेज़ और कम खाते हो। यहाँ पर हमने नमक को डाल दिया है, इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये जो हमारा आलू अच्छी तरह से इसमें भिन जाए। अब हमने पानी को जो खटाई का पानी था उसे भी डाल देंगे। ये बहुत ही चटपटा खट्टापन आता है, इससे बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप घर पे ज़रूर ट्राई करिए। अगर ये वीडियो आपको हमारी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए हमारा कचालू बिल्कुल बन के तैयार है। उसके ऊपर से हम धनिया डाल देंगे, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। टेस्ट इसका और भी बढ़ जाता है। आप घर पे ज़रूर बनाइए। अगर ये वीडियो आपको हमारी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए कचालू हमारा बिल्कुल बन के तैयार है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करिए, घर में सबको बहुत ही पसंद आएगा।